Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Kudrat Kaur. और गाइस आज मैंने Sarswati Puja makeup look create किया है। I know I am little bit late but still I wanted to upload this video. तो ये जो मेकअप है आई थिंक सारा मैंने फोर प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं शायद ओनली। तो बहुत ही क्विक मेकअप किया है और ये आई मेकअप जो है आप सिर्फ पाँच मिनट में कर सकते हैं, वो भी आपको सिर्फ ब्लेंडिंग में टाइम लगेगा, अदरवाइज़ पाँच मिनट भी नहीं लगते हैं इस मेकअप को करने में। I mean eye makeup को करने के लिए बहुत ही ईजी भी सा बिगनर्स फ्रेंडली मेकअप लुक है। अगर आप देखना चाहते हैं तो देखिए, बढ़िए वीडियो की तरफ और एंड तक वीडियो को देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं स्विस ब्यूटी की फाउंडेशन ले रही हूँ, इसको मैं अपने आईलिड्स पर लगाकर ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ब्लेंड करूँगी और अंडर आइज भी इसी को लगाकर ब्लेंड कर दूंगी। यहाँ पर फॉकले का ये वाला पैलेट लेकर इसमें से ये ये वाली जो शेड है मैट वाइट, उसके साथ इसका फाउंडेशन को सेट करूँगी। उसके बाद मैं ये वाली शेड यूज़ कर रही हूँ, इसके साथ मैं ट्रांजिशन जो है वो क्रिएट करूँगी। ट्रांजिशन कलर जो है लगाने से ब्लेंडिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है। और अगर आपकी हुडेड आइज़ हैं तो आप एक फेक क्रीज जिसको कहते हैं वो ज़रूर क्रिएट करें ताकि आपका जो आई मेकअप है वो काफ़ी अच्छा लगे। तो मेरी भी थोड़ी सी जो है हुडेड साइड आइज़ जाती हैं, तो इसलिए मुझे जो है वो फेक क्रीज जो है वो क्रिएट करनी पड़ती है, तो उसके अकॉर्डिंग ही मैं इस कलर को ब्लेंड कर रही हूँ। देन आफ्टर सेम पैलेट में से मैंने यहाँ ना दो ब्लैक शेड हैं, ये जेट ब्लैक जो होते हैं वो नहीं है, ब्राउनिश ब्लैकिश मिक्स शेड है, तो दोनों को ही मैंने लिया है। दो शेड्स हैं इसमें सेम मिलते जुलते ही, बट जेड ब्लैक नहीं है जैसे मैंने पहले बताया। दोनों को मिक्स करके मैंने इस तरीके से लगाया है एक ब्रश के हेल्प के साथ, और साथ के साथ ही मैं जो है वो ब्लेंड करती जा रही हूँ। अच्छे तरीके से उसको ब्लेंड करने के बाद मैंने फिर से वही ब्रश लिया है और कलर लिया है जो मैंने first as a transition apply किया था, और इसके जो एजेस हैं दोनों को मैं आपस में अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दूंगी ताकि कोई भी लाइन जो है वो क्रिएट नहीं हो और ना ही दिखे कि कौन सा कलर मैंने पहले अप्लाई किया, कौन सा कलर मैंने बाद में अप्लाई किया है। तो अच्छे तरीके से प्रॉपरली इन दोनों आई शेडोज़ को आपको जो है वो ब्लेंड कर लेना है। तो सेम पिंक शेड जो मैंने एज अ ट्रांजिशन यूज़ की है उसको मैं लोअर लैश लाइन पर लगा लूँगी ताकि जो लोअर लैश लाइन भी है वो भी अच्छी लगे। तो कोई भी मैं यहाँ पे आज काजल वाजल जो है वाटर लाइन पर नहीं यूज़ करने वाली हूँ, मैं ऐसे ही छोड़ने वाली हूँ। सिर्फ मैंने वही जो शेड मैंने ब्लैक एंड ब्राउन मिक्स की है उसी को मैं प्रीसाइज ब्रश के साथ थोड़ा लोअर लैश लाइन के नीचे जो है वो अप्लाई करूँगी, वाटर लाइन पर नहीं अप्लाई करूँगी। तो सेम स्विस ब्यूटी की फाउंडेशन जो है वो मैंने ली है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं जो है वो नंबर एंड नेम प्रोवाइड कर दूँगी, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो मैं टिप्स भी आपको साथ साथ में बताऊंगी। आपको ब्यूटी ब्लेंडर के साथ अगर आप फाउंडेशन को लेते हैं तो काफ़ी नेचुरल सा लुक आपकी जो फाउंडेशन है उसका आता है और बहुत ज़्यादा गॉडी और हैवी जो बेस है वो भी आपका नहीं लगता है। तो अगर आपका ब्लेंडर अच्छा है, ब्यूटी ब्लेंडर जो है, तो काफ़ी अच्छी आपकी फाउंडेशन जो है वो ब्लेंड हो जाएगी।
तो आपको हमेशा ही वेट करके इसको निचोड़ के अच्छे तरीके से फिर आपको ब्यूटी ब्लेंडर को यूज़ करना है। उसके बाद फिर से मैंने वही जो शेड्स मैंने आई शेडो पर अप्लाई की हैं एज आई शेडो, उसी को मैंने लेकर अपने आईब्रोज़ पर जो है वो लगाया है इस तरीके से, ठीक है। तो जिस तरह की भी आप शेप चाहते हैं अपने आईब्रोज़ के अकॉर्डिंग, उसी तरीके से आप अपनी शेप जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो हमेशा आपको जो ब्रो की टेल है वहाँ पर थोड़ा हैवी मतलब लगाना है आपको, आप डार्कर साइड पर जा सकते हैं, लेकिन फ्रंट साइड पर हमेशा लाइटर जाएं। उसके बाद जो भी ब्यूटी ब्लेंडर पर प्रोडक्ट बचा हुआ है एक्स्ट्रा नहीं लेना है, उसी के साथ थोड़ा आईब्रोज़ को ब्लेंड कर दे ताकि नेचुरल सा लुक आए, ओवर नहीं लगे। तो सेम पैलेट में से मैंने ये वाली शेड ली है और थोड़ी सी मैं कंटोरिंग कर रही हूँ। कंटोरिंग को आपको ना, नाक आपका, सॉरी आपका जो कान जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ से लेकर अपने आई बॉल के तक ही आपको आना है और इसको ब्लेंड करना है कंटोरिंग को, ठीक है। अगर आपको कंटोरिंग की ज़रूरत नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन मुझे ज़रूरत पड़ती है तो मैं कर रही हूँ। और जॉ लाइन पर मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद थोड़ी सी जो मेरी डबल चिन है वहाँ पर भी मैं इसको लगाकर हाइड करूँगी और फिंगर की फिंगर्स ही मैं यूज़ कर रही हूँ अपने नोज़ को कंटोरिंग करने के लिए, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी जो है वो कंटोरिंग और ब्लेंडिंग हो जाती है। और फिर से मैंने वही शेड लिया है, ठीक है, जो मैंने अपनी क्रीज लाइन पर अप्लाई किया था और ब्रश के ऊपर लिया है। एक्स्ट्रा मैंने बैक ऑफ my hand निकाल दिया है ताकि बहुत ज़्यादा जो पिंक पिंक है वो नहीं हो जाए, ऐसे नहीं लगे कि बहुत ज़्यादा हम झांकी बन गए हैं, बहुत सारा मतलब ब्लशर लगा लिया है। सेम पैलेट में से इवन मैंने हाईलाइटर लिया है। इसके जो आई शेडोज़ है बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड हैं और बहुत ही बटरी सॉफ्ट है, शिमरी शेड्स भी। तो इस तरीके से जहाँ पर भी मुझे चाहिए था कि ग्लो लगे तो वहाँ पर मैंने इस तरीके से अप्लाई कर लिया है। एक प्रिसाइज ब्रश की हेल्प के साथ भी मैं इसको इनर कॉर्नर पर भी लगा लूँगी ताकि जो इनर कॉर्नर्स हैं काफ़ी ब्राइट लगे और खुली खुली जो आइज़ हैं वो लगे, ओपन आइज़ लगे। तो लगाकर आपको थोड़ा सा ब्लेंड करना है इस तरीके से। उसके बाद मैं अपने ब्रोबोन पर भी हाइलाइटर लगा रही हूँ, अपने आई लैशेज़ को कर रही हूँ कर्ल और फॉकलर का मस्कारा लेकर अच्छे तरीके से मैं अपनी जो लैशेज़ हैं उनको भी कर्ल कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं आज कोई भी फॉल्सेस नहीं यूज़ करने वाली हूँ। जैसे आपने पिक्चर्स में देखा विदाउट फॉल्सेस ही जो आइज़ हैं बहुत ही प्यारी लग रही हैं, ठीक है। और अगर उसके बाद आपको चाहते हैं कि आपका जो लिप शेड है उसकी पिगमेंटेशन अच्छी है तो जो भी ब्यूटी ब्लेंडर पर प्रोडक्ट बचा है उसको अपने लिप्स पर इस तरीके से लगा लें, ठीक है, उसको कंसील कर लें। उसके बाद जो भी लिप शेड आप यूज़ करना चाहते हैं उसको आप लगा सकते हैं। इसके साथ क्या होता है, आपकी लिपस्टिक का जो कलर है काफ़ी उभर के आता है, काफ़ी ब्राइट लुक देता है, क्योंकि आपके लिप्स की जो पिगमेंटेशन है वो हाइड हो जाती है, ठीक है। तो this is the final look guys. सिर्फ I think four products जो है वो मैंने यूज़ किए हैं। तो अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी हो तो आप वीडियो को लाइक देना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना भी मत भूलिएगा।
और पहली बार आए हैं तो do subscribe to my channel guys. और गाइज़ आप और कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि कोई मैं आपके लिए स्पेशल लुक क्रिएट करूं फंक्शन पार्टी के लिए, जो भी आप ड्रेस पहनना चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी वीडियो को अपलोड करने की। See you guys in my next one, till then bye bye.